Welcome to fantasy council football. आ गए हम एक फीफा वर्ल्ड कप के नए मैच के साथ। मैच है Germany VS Spain. एक बहुत तगड़ा मैच होने वाला है। germany के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि germany पिछला मैच जापान से दो एक से हार गया। और बात करूं spain की, spain ने सात जीरो से कोस्टा रिका को रौंद दिया, मतलब निस्ते नाबूद कर दिया। तो germany नीचे लगा हुआ है और spain ऊपर है, और germany नहीं चाहेगा कि वो पहले राउंड से बाहर हो जाए। तो germany और spain के बीच ये बहुत तगड़ा मैच हमें देखने को मिलेगा। अब देखते हैं, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच है। क्यों? क्योंकि कमाने वाला मैच, कमाने वाला मैच, इंपॉर्टेंट मैच प्लस कमाने वाला मैच, तो जम के कमाएंगे, आग लाएंगे। बात करूँ पिछले मैचेस की, बताऊँ थोड़ा सा कैसा रहा पिछला मैच। बात करूँ फ्रांस वाले मैच की, France versus Denmark. Kylian Mbappe मेरा कैप्टन था, दो गोल करे और एक बंदे ने जीती ग्रैंड लीग। उससे पिछले वाले मैच की बात करूं, पोलैंड वर्सेस सऊदी अरेबिया, एक तरफा रिजल्ट, क्लीन स्वीप। उससे पिछले वाले मैच की बात करूं, डेन टूनीशिया और ऑस्ट्रेलिया वाले मैच की, तो उसमें ड्यूक ने गोल करा, वो हमारे पास था। एक तरफा रिजल्ट, मतलब कोई आसपास भी नहीं है Fantasy Counsel के। और ऐसे ही हम आग लगाते रहेंगे क्योंकि हमें Fantasy Counsel वाले करते हैं वीडियो शुरू। वीडियो में आपके लिए क्या क्या है? वीडियो में आपके लिए स्मॉल लीग की टीम, आपके ग्रैंड लीग के कैप्टन, वाइस कैप्टन, और साथ ही है फ्री गिव अवे दस हज़ार रुपये का, जैसे हर मेरा हर वीडियो में रहता है, इस वीडियो में भी है। जिसके दो आंसर होंगे सही उसको मिल जाएंगे पैसे हज़ार रुपये, जिसके दो आंसर होंगे सही। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, लाइक करना, कमेंट्स करना और मज़े लेना। और चैनल को सब ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम, क्योंकि चार चार मैच हो रहे हैं एक एक दिन के, तो चारों मैचों की वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो चारों मैचों की टीम आपको कहाँ देखने को मिलेगी? आपको देखने को मिलेगी मेरे telegram channel, डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाके क्लिक करो, सीधा वहाँ कर लो, एकदम हो जाओगे ज्वाइन। प्रूफ के साथ में वहाँ मेरी सारी टीमें हैं, विनिंग्स भी जाके चेक करो, उसके बाद वीडियो देखना पूरी, पर वीडियो देखना पूरी पूरी। अब सबसे पहले बात करते हैं spain की क्या रहेगी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। पिछला मैच सात जीरो से रहा कोस्टा रिका को, मतलब ख़त्म ही कर दिया कोस्टा रिका को। आपको दिखाई देंगे फेरन टोरस, असेनियो और डैनी ओल्मो, इन तीनों ने ही पिछले मैच में गोल करे हैं। तो इससे तगड़ा फॉरवर्ड स्टार्टिंग में पहले मैच में तीनों ही गोल कर दें, तो ये तो एक तरीके का चांदी लग गई हाथ spain के। और उसके मिडफील्ड में आपको दिखाई देंगे पेड्री, सर्जियो बास्केट और गैवी हर्नांडेस। गैवी ने भी पिछले मैच में गोल करा है, तो सबने गोल करा था, सात गोल करे तो सात अलग बंदों ने करे हैं। कमाल का मैच था वो भी।
जॉर्डी एल्बा, दो असिस्ट करे इस बंदे ने, क्लीन शीट भी मिली थी। लपोर्टे, रॉड्री, हर्नांडिस और अजीप्लुएटा, ये थे इनके डिफेंडर्स। अब बात करूं मैं गोलची, यानी हमारी भाषा में गोलची होता है, तो है इनके यूनाई सिमन। अब ज़रा देखते हैं क्या रहेगी germany की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। सबसे आगे रहेगा फॉरवर्ड यानी स्ट्राइकर में काई हर्ट्ज, पिछले मैच में कुछ नहीं कर पाया, उम्मीद है इस मैच में गोल करे। थॉमस मुलर, इसका पिछला वर्ल्ड पिछला मैच अच्छा नहीं है, जबकि ये मैं कहूँ करंट प्लेइंग जो प्लेयर्स खेल रहे हैं हाईएस्ट गोल स्कोरर, दस गोल कर चुका है अब तक World cup में, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। germany के पॉइंट ऑफ व्यू की बात करूं, क्योंकि germany चाहेगा कि आपका थॉमस मुलर, काई हर्ट्ज और ग्नेबरी इस मैच में एटलीस्ट एक गोल करें और germany को लीड दिला के आगे, यानी आगे के मैच के लिए अच्छा वो कर दे, क्योंकि बहुत टफ हो गया है germany के लिए। Spain से मैच है, Spain को हराना बहुत मुश्किल हो गया है कि Spain ने पिछला मैच बहुत मतलब निस्त नाबूद करके जीता यार, सात जीरो। तो germany के लिए मैच बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर वो World cup में बनाना चाहता है। अब बात करें मिडफील्ड, मिडफील्ड में आपको दिखाई देंगे मुशियाला, गुंडुअन और किमिच। गुंडुअन ने पिछले मैच में पेनल्टी से करा था गोल और ये हमारी टीम में था। उस मैच में एट बस बाईस परसेंट लोग इसको लेकर आए हुए थे, तो इसके एक गोल से पूरा क्लीन स्वीप हो गया था। यह है Fantasy Counsel की पावर। अब जरा बात करते हैं डिफेंडर में आपको कौन-कौन देखने को मिलने वाला है। डिफेंडर में रहेगा डेविड राउम, बहुत तगड़ा, इसने पिछला मैच बहुत तगड़ा खेला। ये बंदा डिफेंड डिफेंस में भी था, मिडफील्ड में भी नजर आया और यहाँ तक कि फॉरवर्ड तक पहुंच गया था। ये पूरा एरिया इसने संभाल के रखा था। स्कोल्ड स्कोल्ड बैक, रॉड्रिगर और निकोलस सुले भी आपको दिखाई देंगे डिफेंस में germany के। इनके गोलची है मैनुअल न्यूअर, जो उनके कप्तान भी हैं, बहुत तगड़ा गोलची है वे। अब ज़रा बात करते हैं दो क्वेश्चंस के साथ आपको क्या क्या करना है हज़ार रुपये के लिए। सबसे पहले आपको जाना है अपने इंस्टाग्राम पे, इंस्टाग्राम खोलना, सर्च ऑप्शन में जाना, वहाँ लिखना Fantasy Counsel, ये हमारा लोगो है Fantasy Counsel. सबसे पहले आया कर लेना फॉलो, आसान। फिर आपको जाना है टेलीग्राम पे, टेलीग्राम पे लिखना Fantasy Counsel प्रो, और इतना भी नहीं कर सकते तो डिस्क्रिप्शन में यहाँ सीधा क्लिक करना, वहाँ जा खोलोगे, मस्त करना ज्वाइन। और अगर आपके आंसर होता है सही, आपको क्या करना है, कमेंट सेक्शन जो भी मतलब आपका आंसर होगा उसको करना, स्क्रीनशॉट लेना और हमको टैग कर देना अपनी स्टोरी में, यानी इंस्टाग्राम पे जाके। देखो इससे आसान तो कुछ भी नहीं है।
अब ज़रा इनके head to head के रिकॉर्ड्स की बात कर लें आपस में कैसा रहा है इनका head to head, किसका पलड़ा भारी किसका पलड़ा कमज़ोर। अब ज़रा इन्होंने आपस में खेले हैं 25 मैच, तो जिसमें से 8 जीते हैं स्पेन ने और 9 जीते हैं germany ने, 8-8 रहे हैं ड्रॉ। तो अब आप देखो ऑलमोस्ट बराबर है, मतलब 8-9 का कह सकते हैं, मतलब बिल्कुल मैं मानता हूँ बिल्कुल नेक टू नेक फाइट है, क्योंकि दोनों बराबर की टीम भी है और दोनों अच्छी टीम भी है। तो इस मैच में बहुत अच्छा Football देखने को मिलने वाला, जीते कोई भी पर मज़ा आएगा ये मैच देखने में। तो ये मैच ज़रूर देखना, रात को 12:30 बजे है। अब ज़रा फन फैक्ट की बात कर लें। Spain, Spain is the first country to win 3 straight major championship. Spain पहली कंट्री थी जिसने लगातार 3 major, Euro Cup, FIFA World Cup और साथ ही यूरो कप 2022, 2012, यानी 3 स्ट्रेट जीतना पहली कंट्री थी। तो एक ये फन फैक्ट है, जिसको नहीं पता उसको पता लग जाएगा कि स्पेन कितना अच्छा था। वो वाला स्पेन का तो गोल्डन ही था, Iniesta, Gerard Pique, David Villa, Fernando Torres, मतलब वो तो एक जनरेशन थी स्पेन की। ये वाली स्पेन की टीम भी काफ़ी अच्छी हो गई है, तो वन ऑफ द कंटेंडर है World cup जीतने की। अब जरा इनके पुराने मैचेस के नज़र डाल लें, कैसा रहा इनका। 2010 का मैच था, 1-0 से स्पेन ने वो मैच जीता। 2014 का मैच, उसमें 1-0 से germany जीता। 2018 का मैच में 1-1 से ड्रॉ खेला है। और मैं एक चीज़ भी बताता हूँ आपको, अभी का मैच 6-0 से स्पेन ने germany को हराया, मतलब रौंद दिया। जैसा पिछले मैच में रौंद किया है, ऐसा ही germany को रौंद दिया था 6-0 से। तो ये कोई भी जीत सकता है मैच। अब ज़रा स्पेन के हालिया परफॉर्मेंस पे नज़र डाल लें, कैसा रहा है स्पेन का हालिया परफॉर्मेंस। आपस की तो बात हो गई। सबसे पहले स्पेन का मैच था World cup का, जिसमें 7-0 से हराया, मैं बत-, बता चुका हूँ आपको। उसमें गोल किस किसने किए थे? ओल्मो ने किया एक गोल, असेनियो ने किया, फेरन टोरेस ने किया, गावी ने किया, सोलर ने किया, मोराटा ने किया। छह बंदों ने गोल करा, तो ऑलमोस्ट सोचो 11 में से 6 बंदों ने तो गोल ही कर दिया। तो बहुत तगड़ा मैच था वो। पोर्टुगल अपनी रोनाल्डो को वाली टीम को 1-0 से हराया, उसमें गोल किया था, अ, मोराटा ने। मोराटा एक बहुत तगड़ा प्लेयर है। जॉर्डन को 3-1 से हराया, उसमें गोल किसने किया था? फटी ने किया, गावी ने किया और एंड विलियम्स ने किया। स्विट्जरलैंड से 2-1 से मैच हार गए थे, उसमें गोल जॉर्डी अल्बा ने करा था। तो पिछले 4 मैच की बात करूं, 3 जीते हैं और एक में मिली है हार। पर पिछले 3 मैच जीतता हुआ रहा, वो भी काफ़ी कंफर्टेबल विन्स आप कह सकते हैं स्पेन को मिली है। तो स्पेन इस टाइम अच्छी अच्छी फॉर्म में है, but Germany is not a team to beat. मतलब बहुत तगड़ा मैच हमें देखने को मिलेगा ये वाला।
Football फैंस के लिए तो ये एक तरीके से चांदी है। germany दो एक से अपना पिछला मैच हार गया, मतलब अनएक्सपेक्टेड लॉस है germany के लिए और germany के फैंस के लिए। उसमें गुंडवन ने गोल किया था, मैंने बता दिया। एक ज़ीरो से हराया था ओमान को, उसमें गोल किया था फुल फुलबर्ग ने। तीन तीन से खेला ड्रॉ इंग्लैंड के साथ, उसमें गोल गुंडवन ने और काई हर्ट्ज ने करे थे, तो काई हर्ट्ज ने दो गोल करे थे। और हंगरी से एक जीरो से मैच हार गया। तो पिछले चार मैचेस की बात करूँ तो दो हारा है, दो जीता है, पर ये मैच उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है वर्ल्ड कप में बने रहने के लिए। अगर वो हार जाता है तो समझो germany इस वर्ल्ड कप से बाहर हो गया है। अब जरा हम लास्ट मैचेस की बात कर लें। लास्ट मैच कौन सा था? वही छः जीरो वाला, ये रहा छः जीरो वाला मैच। उसमें स्पेन के लिए किस किसने गोल किए? मोराटा ने एक, फेरान टोरेस तीन गोल, तो आप, आप टोरस को एज ए कैप्टन जरूर कंसिडर करें। रॉड्री ने गोल किया और ओजेर बाला ने भी इस मैच में गोल किया। कैसा रहा था उसमें आप डिफरेंस देखना, तेईस शॉट मारे स्पेन ने और germany मात्र दो, मात्र दो। तो कंप्लीट डोमिनेंस था स्पेन का germany के ऊपर। सत्तर परसेंट पोजेशन अपने पास, मात्र तीस परसेंट पोजेशन थी germany के पास। दस शॉट टारगेट थे, में छह गोल हुए, आठ सौ बारह पासेस और बस तीन सौ बावन। तो वो वाला मैच तो मैं एक बुरे सपने की तरह था germany के लिए, मतलब छः जीरो से हराना germany को मतलब बहुत बड़ी बात है। अब ज़रा इस ग्रुप की बात कर लें, क्या चल रहा है ग्रुप में। अब ज़रा बात करते हैं फन फैक्ट की। क्या है फन फैक्ट ये वाला? इस फन फैक्ट में Spain is the only side in the tournament history to win, मतलब पहला मैच हारने के बाद अपने वर्ल्ड कप का पहला मैच हारा, उसके बाद जाके वर्ल्ड कप जीत लिया। ये हुआ था दो हज़ार दस में जी, जिसको याद हो स्विट्जरलैंड से मैच हारा था, पर एंड में जाके नीदरलैंड्स को हरा के वो वर्ल्ड कप जीत लिया था। और उसमें वर्ल्ड कप के फाइनल में गोल किसने किया था? आंद्रे इनिएस्ता ने। वो मैच मैंने पूरा देखा था, छोटा था मैं, पर मेरे को football का स्टार्टिंग से शौक है, तो वो वाला मैच बहुत तगड़ा मैच था वो। अब जरा पहला क्वेश्चन आ गया है कि मैच का पहला गोल कौन करने वाला है। देखो भैया इतने सारे ऑप्शंस हैं अनगिनत। हो सकता है वो काई हर्ट्ज हो, हो सकता है वो गुंडवन हो, फेरन टोरस हो, मोराटा हो, एसीनिया हो, एक्स वाई जेड जो भी हो। भाई देखो मेरा आंसर है, मुझे लगता है इस वाले वर्ल्ड कप, इस वाले मैच में germany की तरफ से पहला गोल होने वाला है। और मुझे लगता है germany की तरफ से पहला गोल करेगा गनेबरी, सर्ज गनेबरी।
तो आपका आंसर जो भी होगा, यहाँ बहुत सारे चॉइसेस हैं कि कौन गोल करेगा। अब आपका आंसर जो भी हो अपना आंसर लिख देना, कमेंट सेक्शन में जाना, और बहुत सारे आंसर इसमें चॉइसेस हैं, तो आपको जो भी लगे कौन पहला गोल कर सकता है ज़रूर उसका आंसर लिखना, मज़ा आएगा इस मैच में सही में। अब जरा आ गए हम Fantasy Counsel की प्लेयर्स पे। ये प्लेयर्स आपको अपने अलग अलग ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन में करने ट्राई, अगर आप ग्रैंड लीग खेलते हैं तो, और ग्रैंड लीग सभी खेलते हैं तो बनाओ चार पांच टीम यार, और इन प्लेयरों को रखो अपनी टीम में, क्योंकि इनमें से करेगा गोल। ये मैं आपको लिख के दे रहा हूँ अभी। पहला है मार्क एसेनियो, पिछले मैच में गोल किया है, बत्तीस मैच इसने इंटरनेशनल में खेले हैं अब तक और दो गोल करे हैं, तेरह असिस्ट, यानी ये असिस्ट ज़्यादा करता है, पर पिछले मैच में इसने गोल भी करे। और उसके क्लब रिकॉर्ड्स की बात करूँ, थ्री फोर्टी थ्री मैचेस खेले हैं, सिक्सटी थ्री गोल्स करें और इक्यावन है इसके असिस्ट। अब आ गया जॉर्डी अल्बा। जॉर्डी अल्बा पिछला मैच में बहुत तगड़ा खेला, डिफेंडर होते हुए दो असिस्ट, बहुत बड़ी बात होती है एज ए डिफेंडर। ये बंदा डिफेंडर भी कर रहा था, ये मिडफील्ड में भी था और अटैकिंग में भी था ये बंदा, तो इसको आप अपनी टीम में ज़रूर रखना एज ए डिफेंडर में। अट्ठासी मैच खेले, दस करें इसने गोल, इक्कीस करें असिस्ट। ये इक्कीस आपको असिस्ट करके ज़्यादा ज़्यादा पॉइंट ज़रूर देगा। फाइव हंड्रेड एट्टी सेवन इसने मैचेस खेले, क्लब रिकॉर्ड सब काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस बंदा है। पैंतीस करें गोल और एक सौ चार, एक सौ चार असिस्ट, इस पर ज़्यादा गौर दो, एक सौ चार असिस्ट, यानी ये बंदा असिस्ट के लिए जाना जाता है। अगला आ गया मोराटा, अल्वेरो मोराटा। पिछले मैच में इसको स्टार्टिंग सेवन में, स्टार्टिंग इलेवन में नहीं मिला था मौका, पर इसने जब इसे सब्सिट्यूट हो गया उसके बाद भी इसने गोल कर दिया, तो इसकी काबिलियत आप इससे लगा सकते हैं। इसके क्लब रिकॉर्ड, इंटरनेशनल रिकॉर्ड भी काफ़ी इंप्रेसिव है। अट्ठावन मैच में अट्ठाईस गोल और सात असिस्ट, तो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है स्पेन के लिए। अगर ये स्टार्टिंग इलेवन में खेलता है तो ज़रूर उसको अपनी टीम में ज़रूर ज़रूर ट्राई करना। पाँच सौ पंद्रह इसने मैच खेले अपने क्लब्स के लिए, काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है बंदा ये, और एक सौ पचासी गोल और सत्तर असिस्ट। अगला आ गया फेरन टोरेस, पिछले मैच का स्टार, दो गोल करे इस बंदे ने, एक तो करा था पेनल्टी से और एक गोल करा था वैसे। बत्तीस मैच इसने खेले हैं अब तक और पंद्रह करे हैं इसने गोल, दो हैं इसके असिस्ट। क्लब रिकॉर्ड से उसकी बात करूँ, नया है, वन नाइन्टी सिक्स इसने मैच खेले हैं, अड़तीस करें गोल और अट्ठाईस हैं इसके असिस्ट। अब जरा बात करते हैं germany के की प्लेयर्स के बारे में। काई हैवर्ट्स, काई हैवर्ट्स की बात करें, पिछले मैच में गोल नहीं कर पाया, बट बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये इस मैच में ज़रूर गोल करेगा। बत्तीस मैच खेले हैं, दस करें इसने गोल और ग्यारह इसके असिस्ट। इसके इंटरनेशनल रिकॉर्ड्स की बात करें और अगर मैं इसकी बात करूँ ओवरऑल क्लब रिकॉर्ड्स की तो तीन सौ सत्ताईस मैच खेले और एक सौ एक गोल, यानी हाफ सेंचुरी तीन सौ मैच में लगाना बहुत एक आपको इसके काबिलियत का अंदाज़ा लग जाएगा इसी बात से। और ये ज़्यादातर आपको दिखाई देगा कहाँ पे, फॉरवर्ड में। तो अगर ये जो बंदा फॉरवर्ड खेलता है उसके ज़्यादा चांसेस है कि वो गोल कर दे, तो उनमें से एक बंदा ही आपको हो सकता है। अगला है मिडफील्डर <clears throat> गुंडवन। ये इसकी एक मैं खासियत बता देता हूँ, ये पेनल्टी अगर होगी तो यही गुंडवन लेने वाला है, अगर ये खेल रहा होगा तो इसमें होगा तो यही लेगा पेनल्टी। और इसके पेनल्टी कन्वर्जन बहुत अच्छा, पिछले मैच में इसने पेनल्टी से कर दिया था गोल। चौंसठ मैच इसने इंटरनेशनल में खेले हैं, सत्रह कर रहे हैं गोल और सात हैं इसके असिस्ट। काफ़ी एक्सपीरियंस बंदा है, मैनचेस्टर सिटी के लिए खेलता है। पाँच सौ छब्बीस मैच खेले हैं इसने क्लब रिकॉर्ड्स में और एक सौ एक गोल और बासठ असिस्ट। तो इसको हम अपनी टीम में ज़रूर ट्राई करेंगे। अगला है थॉमस मुलर। मैंने बताया था कि वर्ल्ड कप में दस गोल कर चुका है और चाहेगा अपना अकाउंट आगे करे, ग्यारह तक पहुंचे और एक सौ उन्नीस इसने मैच खेले इंटरनेशनल, काफ़ी एक्सपीरियंस है। चवालीस गोल, जिसमें से दस गोल तो इसके वर्ल्ड कप में आए हुए हैं और चालीस हैं इसके असिस्ट। इसके क्लब रिकॉर्ड्स की बात करूँ ओवरऑल सेवन ट्वेंटी नाइन, काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस बंदा है ये। दो सौ बहत्तर गोल हैं और दो सौ चौवन असिस्ट हैं, यानी ये बताऊँ ये दो हज़ार दस से खेल रहा है वर्ल्ड कप। दो हज़ार दस वाला वर्ल्ड कप जो स्पेन जीता था ये उसमें भी खेला हुआ था। अब आ गया सर्ज ग्नैबरी, इसके रिकॉर्ड्स काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव मेरे को लगते हैं, आप खुद भी देखो। सैंतीस मैच खेले मात्र और बीस कर दिया गोल और आठ असिस्ट, यानी कि अट्ठाईस गोल या तो उसने करे या इसने उसमें इसका टांग रही है, हाथ तो होता नहीं है। तो सर तीन सौ पच्चीस मैच इसने खेले हैं अपने क्लब के लिए और एक सौ पंद्रह गोल और इकहत्तर हैं इसके असिस्ट। अब आ गया दूसरा क्वेश्चन, सिंपल सा क्वेश्चन कि थॉमस मुलर कितने पॉइंट्स देने वाला है। थॉमस मुलर कितने पॉइंट्स देने वाला है। देखो थॉमस मुलर का अगर मैं बात करूं उसके मैं वर्ल्ड वर्ल्ड कप के रिकॉर्ड्स के बारे में, तो वो एक गोल कर सकता है इस मैच में। अब अगर वो एक गोल कर रहा है तो इसका मतलब वो फोर्टी प्लस पॉइंट्स देने वाला है। अब आपको जो भी लगे, भाई मेरे को लगता है फिफ्टी सिक्स के अराउंड और फिफ्टी और सिक्सटी वन, तो मेरा आंसर ये दो है। आपका answer A B C D E F G X Y Z जो भी हो अपना आंसर लिख देना, और अगर आपका आंसर होगा सही तो आपको मिल जाएंगे हज़ार रुपये, सिंपल। अब आ गया कैप्टन और वाइस कैप्टन चॉइस। यहाँ आपको बहुत सारे दुनिया भर के कैप्टन और वाइस कैप्टन चॉइस मिलने वाले हैं। सही अगर चूज नहीं करोगे तो मैच वहीं खत्म हो जाएगा। तो पहला है फेरन टोरेस, पिछले मैच की फॉर्म दो गोल फॉर्म इसके पास है और अच्छा खेल रहा है। काई हैवर्ट्स अभी तक गोल नहीं करा है और टीम नीचे लगी हुई है और एक अच्छा प्लेयर है, अब बड़ा प्लेयर चाहेगा गोल करके अपनी टीम को ऊपर लेके आए। और जॉर्डी एल्बा को आप अपने ग्रैंड लीग के किसी भी कॉम्बिनेशन में ट्राई कर देना <clears throat> क्योंकि ये असिस्ट ज़्यादा करेगा, तो असिस्ट से और हो सकता है क्लीन शीट भी मिल जाए। अगर germany हारे सपोज करो दो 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 जीरो से, तो क्लीन शीट का भी आपको पॉइंट देगा ये। अब ज़रा बात करते हैं वीसीज में। वीसी में आप थॉमस मुलर, असेनियो और गुंडवन में से गुंडवन को आप ट्राई कर सकते हैं अपने वीसी में। थॉमस मुलर को आप ट्राई करना बिल्कुल अपने ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में, और बिल्कुल रिस्की वाले में आप जॉर्डी अल्बा के साथ इसको गुंडवन को ज़रूर ट्राई करना किसी ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में हंड्रेड टेन परसेंट, क्योंकि अगर ये गोल करेंगे तो आपको एक तरफा ग्रैंड लीग आपकी विन है फिर तो। तो ये थे मेरे सी वी सी चॉइसेस, ज़रूर, क्योंकि और भी बहुत सारे हो सकते हैं बट इनको आप ज़रूर ट्राई करना है इन तीनों तीनों को। अब आ गया मेरी स्मॉल लीग की टीम। भाई स्मॉल लीग की टीम में मैंने लिया है छः प्लेयर लिए हैं germany से, पाँच लिए हैं Spain से। रीज़न बताता हूँ उसका क्या है। germany पिछला मैच हार के आ रहा है और वर्ल्ड कप में नीचे लगा हुआ है। अगर वो ये वाला मैच भी हार जाएगा तो समझो germany वर्ल्ड कप से बाहर। तो germany चाहेगा एक कम बैक करना और Spain के खिलाफ कम बैक करना आसान नहीं होगा, बट फिर भी देखते हैं क्या होता है। <clears throat> फॉरवर्ड में मैंने लिया थॉमस मुलर को, फर्नांड टोरेस को और लिया है मैंने काई हैवर्ट्स को। अब ज़रा बात करता हूँ मिडफील्ड में मैंने किस किस को लिया। मैंने लिया सर्ज ग्नैबरी, जोशुआ किमिच, ओलेमो और गवीरा को। डिफेंडर मैंने लिया जॉर्डी एल्बा, लपोर्टे और डेविड रॉम। डेविड रॉम को तो बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना किसी भी हालत में, और जॉर्डी एल्बा को अपने अपने डिफेंस में। गोलची मैंने लिया, मैं मैंने लियोन क्योंकि बहुत तगड़ा गोलची है। अब मेरा सी सी वी सी सी वी सी मेरा है फेरान टोरेस और सर्ज ग्नैबरी। मुझे लगता है सर्ज ग्नैबरी इस मैच में ज़रूर गोल करने वाला है। अगर हमको क्लीन स्वीप करना है तो सर्ज ग्नैबरी को ज़रूर अपना वीसी ट्राई करना है। मैंने गुंडन को छोड़ा है, गुंडन के ज़्यादा चांसेस हैं जब वो पेनल्टी पे ही गोल करेगा, तो मैंने इसलिए गुंडन को इस मैच में छोड़ दिया। मैंने उसकी जगह लिया है गवीरा को और ग्नैबरी को, आप ज़रूर को ट्राई करना। फॉरवर्ड में थॉमस मुलर और कैवी हैवर्ट्स और फेरन टोरेस। तो ये है मेरी कुछ स्मॉल लीग की टीम। सपोज में एक दो चेंजेस होते हैं, अगर उसकी जगह सपोज करो अल्वेरटो मोराटा खेलता है तो मैं मोराटा को अपनी टीम में ज़रूर ज़रूर लूँगा, बट अगर नहीं खेलता तो मैं ये इसी टीम के साथ जाऊँगा। अगर एक दो चेंजेस सपोज हो भी गए तो भैया कहाँ पता लगेगा, पता लगेगा हमारे telegram channel जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन करो और हो जाओ हमारे से शामिल, क्योंकि एक दो तीन चार चार मैच हो रहे हैं दिन के, सारे के सारे मैचेस कवर हो रहे हैं और वो भी एकदम बेहतरीन मिनट के साथ। तो क्या चाहिए, मिलते हैं अगली वीडियो में।